हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। तो मेरे से एक क्वेश्चन पूछा था मेरे सब्सक्राइबर ने कि दी ये बता दो प्रोसेस क्या होता है kidney transplant का। तो देखो भाई, उसका प्रोसेस ना एकदम नॉर्मल नहीं होता, क्योंकि ट्रांसप्लांट डिपेंड करता है पेशेंट पे और डोनर पे कि पेशेंट है ट्रांसप्लांट के लायक या नहीं। मतलब बहुत सारे पेशेंट होते हैं जिनको ट्रांसप्लांट के बीच में ही प्रॉब्लम हो जाती है, कुछ की बेहोश, तो वो पहले से ही होते हैं। काफ़ी सारे प्रॉब्लम, जैसे दौरा पड़ जाता है और मतलब वो डर जा, ट्रांसप्लांट से पहले भी डर जाते हैं बहुत ज़्यादा, तो वो हैंडल नहीं कर पाते। सेकंड, जो हमारा डोनर होता है ना, वो फिट और हेल्दी होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे टेस्ट होते हैं, K F T, L F T, C B C, urine sugar, B P, E C G, x-ray, ultrasound, सारे टेस्ट होते हैं टोटल, ठीक है। क्योंकि भाई मेरे चाचू का फैटी लीवर था, उनकी मेडिसिन चल रही थी काफ़ी टाइम से, अभी भी चल रही है उनकी। उनकी दोनों किडनी में स्टोन थे, एक में फाइव एम एम का था जो मेरे पास है अभी, और एक में था फिफ्टीन एम एम का। तो चाचू के डबल ऑपरेशन हुए, पहले वो स्टोन निकला उनका फिफ्टीन एम एम वाला, फिर उसी के तीन हफ्ते बाद उनका वो हो गया ट्रांसप्लांट, मतलब मेरा ट्रांसप्लांट हो गया। तो मेरे, मेरे पास जो किडनी है उसकी स्टोन तब निकाली थी ट्रांसप्लांट के टाइम। तो प्रोसेस में किसी के में हमारे प्रोसेस में दो ढाई महीने लग गए थे टेस्ट, टेस्ट में ही काफ़ी सारे टेस्ट हुए थे और टाइम इसलिए लग गया था क्योंकि मेरे चाचू ठीक नहीं थे, उन्हें दिन में आठ से दस लीटर पानी पीना था डेली, तो उन्होंने वो पिया, फिर उनका स्टोन का ऑपरेशन हुआ तो थोड़ा रिकवर तो होना चाहिए ना ये। तो ये बात प्रोसेस, आप जाओगे डॉक्टर आपके सारे टेस्ट कराना शुरू कर देंगे, जब आपके सारे टेस्ट शुरू हो जाएंगे आपका डोनर फिट होगा, डोनर को कोई बीमारी नहीं होगी, होगी तो छोटी मोटी कोई वो मेडिसिन देंगे, वो उससे ठीक हो जाएंगे और आपको डेट मिल जाएगी, आपका ट्रांसप्लांट हो जाएगा। क्योंकि भाई देखो मेरे जब ट्रांसप्लांट हुआ था तो मेरी दो dialysis हुई थी, एक पाँच को, पाँच को मेरा ट्रांसप्लांट था तो चार को हुई थी मेरी dialysis और तीन को हुई थी। प्लाज्मा मेरे को एक बार लगा था, वरना किसी को आठ दस बार भी प्लाज्मा लगता है तो पेशेंट की कंडीशन के ऊपर है कि उसकी कंडीशन कैसी है, ठीक है। तो इसीलिए दोनों को कंडीशन देखनी पड़ती है तब ट्रांसप्लांट होता है। तो ये है उसका प्रोसेस, ज़्यादा कुछ नहीं है, वही है, सारे टेस्ट होने ज़रूरी हैं। आपका डोनर नॉर्मल फिट होना ज़रूरी है, उसे कोई शुगर नहीं होना चाहिए, थायराइड वाले दे सकते हैं, और उन्हें वैसे कोई बीमारी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। मेरे चाचू तो देखो ओवर वेट भी थे, मतलब हैं, फिर उनका जब स्टोन निकला तो बहुत वेट कम हो गया उनका, ठीक है। और देखो दोनों किडनी में स्टोन भी थे, फैटी लीवर भी था, डॉक्टर ने मना भी करा था कि आप मत दूर रिस्क है, बोले नहीं मुझे देनी है किडनी, मुझे मेरी बेटी चाहिए। अभी देखो नॉर्मल है, ठीक है, बस वही है खाने पीने का ध्यान रखना पड़ता है, डिसिप्लिन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ट्रांसप्लांट के बाद डिसिप्लिन रखना, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। देखो भाई इतनी सर्दी पड़ रही है सितंबर से और अब तक डेली छः लीटर पानी पीती हूँ मैं, और मैंने डॉक्टर से रिक्वेस्ट करी थी तब उन्होंने जाके पाँच लीटर करा। और देखो ये बिसलरी का ही पीना होता है, ये ये पीती हूँ, मेरे पास बोतल्स रखी रहती हैं मेरे रूम में, दवाई वगैरह सब, तो इसीलिए। और पूछ रहे थे कि मेरा क्रेटिनाइन कितना है, तो भाई देखो क्रेटिनाइन तीन महीने तक तो थोड़ा ऊपर नीचे होता रहता है, और अगर कहीं बॉडी में इन्फेक्शन होता है तो बढ़ जाता है। नॉर्मल आदमी, अगर आपके भी कहीं इन्फेक्शन है तो आपका क्रेटिनाइन बढ़ जाएगा, नॉर्मल के भी होता है ये। तो मेरा भी वन है, क्योंकि सर्दी में कभी कभी पाँच से चार लीटर भी पी लेती हूँ, तो इसलिए पानी अभी थोड़ा ज़रूरी है पीना। लाइफ टाइम तो चार लीटर है ही है, बट अभी छः लीटर छः महीने तक। तो यह है डाइट मेरी कुछ ऐसी है, वही अपना दाल रोटी खिचड़ी डेली पनीर, ये सारी चीज़ें, बाकी तो सब बंद है। फल नहीं, जूस नहीं, ड्राई फ्रूट्स नहीं, कुछ नहीं, नॉर्मल खाना, लाल मिर्च नहीं, चिकनाई मसाले ये नहीं। तो भाई जो dialysis पे आप ट्रांसप्लांट करा लो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। dialysis पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, बहुत ज़्यादा, आपको तो पता ही है, जो dialysis में उन्हें तो बहुत अच्छे से पता है। तो ट्रांसप्लांट करा लीजिए। और किडनी तो कोई आपके घर का ही देगा, क्योंकि बाहर वाले नहीं दे सकते, लीगल नहीं है, तो घर में से ही कोई आपको किडनी देगा। तो ट्रांसप्लांट सही है उसमें। हाँ ये यार कि अब मेरे चाचू की आधी ज़िंदगी कम हो गई, मतलब एक किडनी से पच्चीस से तीस साल हम रह सकते हैं, तो पच्चीस तीस उनकी, पच्चीस तीस हमारी, और तो भगवान के ऊपर क्योंकि कोई वो नहीं होती, बट ठीक है सही है। अब भाई देखो ऑपरेशन से पहले जो भी ट्रांसप्लांट करा रहे हों ये जिनका अब होगा, प्लीज़ डरना मत, स्ट्रांग रहना, कुछ नहीं होता, पता भी नहीं चलता। मेरे को तो लेके गए ऑपरेशन थिएटर में, मेरे को चाचू को, और बस यहाँ जो हाथ में कैनुला था पूरे पे स्वेलिंग आ रही थी मेरे पे, मेरे बहुत कैनुला लगे क्योंकि हर दो तीन दिन में स्वेलिंग आ जाती थी, ड्रिप जब लगती थी तो बहुत पेन होता था। ये कैनुला निकाला और आँख बंद, पता ही नहीं क्या हो रहा है। फिर आईसीयू में जाके रात को साढ़े नौ दस बजे आँख खुली, फिर यहाँ पर सब भारी सा लग रहा कि मतलब क्या, मेरी राइट साइड है ना, तो ऐसे भारी सा लग रहा, मतलब अजीब सा, गले में लाइन काफ़ी सारी, एक लाइन थी उसमें चार पांच पाइप निकले हुए थे, हाथ में तीन कैनुला थे, तो बहुत अजीब सा लग रहा था। फिर ये इस एक महीने तक तो स्टंट वगैरह पड़ा रहता है, फिर स्टिचेस लगे थे बीस पच्चीस, चाचू को थोड़े ज़्यादा आए थे। तो कुछ नहीं, ठीक हो जाते हैं। स्ट्रांग रहना बहुत ज़रूरी है, मेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग रहना चाहिए।
और किसी के प्रोसेस में ज़्यादा टाइम लगता है, किसी में कम, वो तो अपनी अपनी कंडीशन की बात है। पर हाँ जब भी ट्रांसप्लांट कराओ तो अच्छे डॉक्टर से और अच्छे हॉस्पिटल में कराना, मैं तो यही बोलूँगी। क्योंकि जो अच्छे डॉक्टर अच्छे हॉस्पिटल में नहीं कराते ना तो परेशानी हो जाती है। तो इसलिए अच्छे डॉक्टर से कराना चाहिए, अच्छे हॉस्पिटल में तो अच्छे से होता है ट्रांसप्लांट। काफ़ी सारे एक मेरे फूफा जी हैं, उन्हें बीस बाईस साल हो गए, एकदम ठीक है। बहुत सारे जानती हूँ मैं, पर वो लोग बाहर का उन्होंने आज तक कभी कुछ नहीं खाया। और टाइम से टाइम दवाई तो बस ये उन्होंने अच्छे हॉस्पिटल में अच्छे डॉक्टर से डलवाई थी किडनी। तो यार अच्छा डॉक्टर होना ज़रूरी है, क्योंकि dialysis के टाइम मुझे एक मिले थे भैया, उन्होंने डलवाई थी एक जगह से, उनकी नहीं चली, फिर उन्हें दोबारा कराना पड़ा। तो इसलिए अच्छे डॉक्टर से कराना, अच्छे हॉस्पिटल में लाइफ नॉर्मल रहती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सब देखो हमारे ऊपर है। मैं पता है इतना कंट्रोल कर सकती हूँ। देखो अभी मेरे भाई की शादी हुई थी, मैं नहीं गई, मैं बहुत ज़्यादा कंट्रोल कर सकती हूँ, पर क्या करूँ, हूँ तो मैं छोटी बच्ची ना यार, घर में मुझे कोई कुछ नहीं देता खाने का, कोई दाल रोटी खिचड़ी दूध पनीर और पानी, बाकी कुछ नहीं मिलता है। और सर्दी इतनी ज़्यादा पड़ रही है, बहुत ज़्यादा, तो अपना ध्यान रखो। dialysis से तो बहुत बेटर है ये लाइफ। हाँ, हम वजन नहीं उठा सकते हैं, जैसे वेट गेन नहीं, वेट गेनिंग का वो जो होता है जिम में जाके नहीं कर सकते हम, और रनिंग वगैरह नहीं कर सकते, मतलब you know ऐसा नहीं कर सकते, वजन तो बिल्कुल ही नहीं उठा सकते। तो हाँ, एक दो चीज़ हैं, बाकी ठीक है। और क्रिएटिनिन मेरा वन है, और नहीं kidney transplant में बिल्कुल पेन नहीं होता, पता भी नहीं चलेगा आपको। बस यही अंदर जब आप जाओ ऑपरेशन थिएटर में तो वो बड़ी बड़ी लाइट्स मशीन वगैरह देख के डर मत जाना, कुछ नहीं, सब नॉर्मल है, सब इंसान ही, कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। आ, तो अपना ध्यान रखो, सही रहो, अच्छे से रहो। सर्दी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, ठीक है। तो अगर और कोई क्वेश्चन हो आपका तो कमेंट कर देना, मैं आपको बता दूँगी, क्योंकि अभी इतनी सारी चीज़ें आप लोगों को बताने के लिए, पर आधी तो मेरे भूल जाती हूँ मैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर यहाँ तक आ गए हो मेरी वीडियो देखते हुए तो subscribe कर देना। Bye and take care.